नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ सूरत की बहुत ही बढ़िया सी नींबू सेव। ये इतनी चटपटी और कुरकुरी होती है ना, खाने में मज़ा ही आ जाएगा। आपने आलू भुजिया या फिर वो बारीक वाली सेव तो खाई होगी, कभी ये भी घर पर ट्राई करके देखिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। एक बर्तन ले ले और जिससे हम आटा छानते हैं ना वो ले लीजिए, या फिर छन्नी भी ले सकते हैं। इसके अंदर हम दो कप बेसन और आधा कप चावल का आटा। इससे ना देखिए, अब मार्केट में तो काफ़ी सारे केमिकल्स सब डाले जाते हैं तो उससे वो कुरकुरी हो जाती है, पर घर पर बना रहे तो आधा कप चावल का आटा डालें और इन सभी चीज़ों को छान ले। छानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद एक चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला और स्वाद के अनुसार नमक, इन सभी को भी हम छान कर ही लेंगे। अब ये देख सकते हैं, इसे हटा लेंगे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नींबू का रस। तो ये तकरीबन तीन से चार नींबू का रस मैंने डाला है, क्योंकि नींबू सेव काफ़ी चटपटी लगती है ये। अब इसी के साथ ना मैंने इसके अंदर डाल दिया ग्रीन फ़ूड कलर। अब ये फ़ूड कलर लिक्विड फॉर्म में है, आप पाउडर वाला भी ले सकते हैं और अगर आप कलर नहीं डालना चाहते तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाते जाएँगे और इसका हम एकदम गाढ़ा सा गोल तैयार करेंगे। तो ध्यान ये रखना है आपको कि थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है। कई बार क्या होता है, हम एक साथ ही पानी डाल देते हैं और हमारा जो सेव के लिए गोल है वो पतला हो जाएगा, तो मशीन से अच्छे से सेव नहीं निकलेगी। इसलिए थोड़ा थोड़ा कर कर ही पानी डालें और गाढ़ा गोल तैयार कर लें। और ध्यान रखें इसमें कोई भी गुठली नहीं होनी चाहिए, यानी कि लम्स नहीं होने चाहिए। सेव को फ्राई करने के लिए मैंने तेल गरम करने रख दिया है। बैटर के अंदर अब मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच हींग और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। कोई भी बेसन की चीज़ आप बना रहे हैं, नमकीन बना रहे हैं या कुछ भी, तो उसके अंदर हींग ज़रूर डालें। तो हींग डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लिया। अब सेव बनाने की मशीन मैंने ले ली है। ये सभी के घर पे ऑलमोस्ट होती है या फिर आप मार्केट से भी लेके आ सकते हैं। तो देख सकते हैं अच्छे से ना मशीन को मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है ताकि आसानी से सेव निकले। और ये जो सांचा है ना, मैंने बारीक वाला इस्तेमाल किया, बारीक सेव वाला। तो सांचे पर भी मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है। अब जो हमारा बनाया हुआ बैटर था सेव के लिए, वो मशीन के अंदर जितनी आपकी मशीन अच्छे से पूरी आपको मशीन ऊपर तक भर देनी है बैटर से। और ये जो ये मशीन बंद होगी ना, उसके नीचे पार्ट पर भी आपको थोड़ा सा तेल यानी कि ऑयल लगा लेना है और मशीन को इस तरह से बंद कर लेना है। अब ये वाली मशीन को ऊपर से गोल घुमाते जाना है और गरम तेल में इस तरह से गोल गोल घुमाते जाइएगा तो एक सेव देख सकते हैं इस तरह से हो जाएगा। अब इसे एकदम अच्छे से फ्राई करना है, मध्यम आंच पे, तेज़ आंच पे करेंगे तो जल सकती है क्योंकि बारीक सेव है, इसीलिए एकदम पतली सेव है, इसलिए बिल्कुल मध्यम आंच पर ही इसे अच्छे से फ्राई कीजिए। और जब आप मशीन से गोल घुमाते हैं तो अपने हाथों का भी ध्यान रखिएगा ताकि आपको भी नहीं लगे, क्योंकि तेल काफ़ी ज़्यादा गर्म होता है इसीलिए। और इसी तरह से मैंने ये सारी सेव तैयार कर ली है। चलिए अब बारी आती है इसे तोड़ने की और आप देख सकते हैं कितनी ये कुरकुरी है और कितनी बढ़िया है। सच्ची में नींबू का नींबू का रस डालने से इतनी ये चटपटी, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये नींबू वाली। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी सेव को मैं इसी तरह से तोड़ रही हूँ और एक देखिए कितनी बारीक है। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा काली मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा चाट मसाला, ऊपर से भी डालिएगा, अंदर तो हमने डाला ही है। ऊपर से डालने से ना काफ़ी चटपटा स्वाद आएगा। अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए और आप इसे काफ़ी दिनों तक स्टोर करके खा सकते हैं। हाँ, मानती हूँ ये स्टोरिंग जैसी नहीं है क्योंकि ये इतनी टेस्टी होती है ना, एक दो दिन में आपकी ख़त्म ही हो जाएगी, पर फिर भी आप इसे जैसे खाखरा ये सब स्टोर करते हैं वैसे कर सकते हैं। लंबे समय तक चलती है तो ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.